सर्दियों में सुबह सुबह बस एक कटोरी खाएँ और पूरे साल के लिए अपनी सेहत बनाएँ, क्योंकि इस कटोरी में एक नहीं, दो नहीं पूरे सौ फायदे मौजूद हैं। और इसको बनाना इतना सिंपल है कि आप बस इसको एक बार बना लीजिए और पूरी एक महीने तक आप इसको इंजॉय कर सकती हैं। बच्चों से लेकर बड़ों तक, लेडीज़ से लेकर जेंट्स तक सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। सेहत के लिए तो ये सबसे बढ़िया है ही, साथ में आपकी चटोरी जवान के लिए भी ये बहुत ही लाजवाब है, क्योंकि इसका टेस्ट आपको ज़रूर पसंद आएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं मुस्कान आप सबका स्वागत करती हूँ। आइए ये विंटर स्पेशल रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई गैस पे रखी है, इसमें मैं एक स्पून देसी घी डाल रही हूँ। जैसे सर्दियों का सीज़न है तो देसी घी हमारा जो है थोड़ा जम जाता है, उसको मैं अच्छी तरीके से मेल्ट होने देती हूँ। आप चाहें तो बटर का भी यूज़ कर सकती हैं। अब मैंने इसमें डाले हैं एक बाउल मखाने, जैसे कि आपको इसे फॉक्स नट्स भी कहते हैं, ये हमारे फुल मखाने हैं। ये मखाने जो है हमारे बहुत रिच होते हैं कैल्शियम में, प्रोटीन में, फाइबर में, ये हमारे शुगर लेवल भी बहुत कंट्रोल में रखते हैं। इसके और भी अदर फ़ायदे होते हैं। ये बहुत लाइट वेटेड रहते हैं, लेकिन विंटर्स में खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहते हैं, हेल्दी रहते हैं बहुत। तो इनको हम हल्का भून लेंगे मीडियम सिम गैस पे, इन्हें हम रोस्ट कर लेते हैं यहाँ पे अच्छी तरीके से। जैसे कि हमारे ये मखाने जब भुन जाएं तो उसके बाद इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये सारे प्लेट में हम निकाल लेते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे लिए हैं ओट्स। अब हमने बिल्कुल कढ़ाई में से घी निकाल लिया है। ओट्स को हमें ड्राई रोस्ट करना होता है। जैसे आप सभी को पता ही है कि ओट्स कितने हेल्दी रहते हैं, हम बहुत लोग रिकमेंड भी करते हैं। और ओट्स का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसको आप मॉर्निंग में खा लीजिए। जैसे कई लोग होते हैं बार बार भूख लगती है तो वो भी ये प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। वेट लॉस के लिए अगर आप ओट्स खाते हैं, जैसे कि डाइट वगैरह कर रहे हैं, तो उसमें कितना फ़ायदा रहता है। इसमें ओमेगा बहुत होता है और भी इसके कई फ़ायदे होते हैं, मिनरल्स विटामिन्स बहुत रहते हैं। तो इनको हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे और फिर इनको हम प्लेट में साइड से ही रख लेंगे। उसके बाद हम दोबारा से एक कढ़ाई में घी डाल रहे हैं एक स्पून। आप चाहें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और हमने यहाँ पे घी को मेल्ट कर लिया है। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें हम डाल रहे हैं सारे ड्राई फ्रूट्स, जैसे कि काजू, बादाम, उसके बाद ये पिस्ता, और साथ में हमने फिर डाल दिया है इसमें ये वॉलनट्स, जिस, जिसे अखरोट भी कहते हैं। और इसके बाद हम ये मेलन सीड्स डाल रहे हैं। ड्राई फ्रूट्स विंटर में खाने में कितने हेल्दी रहते हैं आपको पता ही है, कितनी गर्माहट देते हैं शरीर को। ये विंटर के लिए हर कोई रिकमेंड करता है। इनमें विटामिन्स प्रोटीन्स रहता ही है, तो ये आपको फुल डे एनर्जी देते हैं, पूरे साल की एनर्जी देंगे। ये लिया है हमने सूखा हुआ कद्दूकस किया हुआ नारियल। अगर आपके पास ये है तो आप इसको ज़रूर डालें, अगर नहीं है तो आप डेसिकेटेड कोकोनट का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और इन सबको डालने के बाद साथ में मैं सब चीज़ें अच्छी तरीके से भून लेती हूँ। और ये देखिए हमने सारी अच्छी तरीके से सारी चीज़ें भून ली हैं। हम देख सकते हैं हमारी सब चीज़ें प्रॉपर भुन गई हैं और इसकी जो खुशबू है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी से आने लग गई है। मीडियम गैस पे ही हमने सबको भून के तैयार कर लेते हैं।
विटामिन्स, न्यूट्रिएंट सब कुछ इसमें भरपूर है, भरपूर मात्रा में हम यूज़ कर रहे हैं, जिससे हमारे शरीर को बहुत फ़ायदा देगा। इन सबको भी अब हम इसमें प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे हमने ओट्स के साथ ही मिक्सअप कर लिया है, मखाने को थोड़ा साइड से अलग रखा है। इसके बाद अब हमें क्या करना है कि मखानों में से कुछ मखाने तो हम साइड से अलग निकाल देते हैं एक बाउल में, मतलब कुछ मखाने हमें हमें यूज़ में नहीं लेने, वो हम बाद में यूज़ में लेंगे। और बाकी के जो मखाने हैं हम एक मिक्सी के जार में डालते हुए बाकी का जो मिश्रण और मखाने सबको मिक्स करते हुए हमें इसका एक पाउडर बनाना होता है। इसका हम एक दरदरा पाउडर बनाते हैं, ना बहुत ज़्यादा महीन ना बहुत ज़्यादा थिक। इसका दरदरा पाउडर बना के हम तैयार कर लेते हैं। देखिए इस तरीके का हमने ये दरदरा पाउडर जो है इसका बना लिया। इसको आप बाउल में या किसी में भी भर के रख सकते हैं। इसको आप स्टोर कर लीजिए एक महीने के लिए, इस तरीके से आप कर सकते हैं। लेकिन इसमें अभी स्टोर करने से पहले हम कुछ सामग्री और डालते हैं, जैसे कि हमने जिंजर पाउडर लिया है। जिंजर पाउडर एक स्पून इसमें हम डालते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ में ये हमने काली मिर्च पाउडर ली है, तो एक स्पून हम इसमें काली मिर्च पाउडर डाल देते हैं। हल्दी पाउडर थोड़ा कलर के लिए हमने इसमें डाल दिया है। ये है हमारी सेफ्रन लीव्स यानी कि केसर की पत्तियाँ। इन सबको खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो ये अभी हमारा परफेक्ट पाउडर तैयार हो चुका है। लेकिन अभी हमने जो मखाने साइड से रखे थे, जो हमने निकाल लिए थे पीसने से पहले, तो वो भी हम इसमें डाल देते हैं। सारे मखाने इन सबको मिक्स करने के बाद जब सारे मसाले अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं, तो यहाँ पे अब हमने एक कढ़ाई गैस पे रखी है। इसका दूध कैसे बनाना है वो हम बताते हैं। हमने यहाँ दो ग्लास दूध बनाने हैं, तो दो ग्लास दूध इसमें हम डाल देते हैं। इसमें इसे अब दूध को अच्छी तरीके से हम इसमें बॉईल आने देते हैं। जब तक हमारा ये जो दूध बॉईल आ रहा है, इससे ये जो मखाने हैं वो भी हम इसमें ही मिक्स कर लेते हैं। इस मिश्रण को अब आप स्टोर कर दीजिए और डेली सुबह अपना एक ग्लास दूध, एक कटोरी दूध इसको बना के आप सर्व कीजिए अपनी फुल फैमिली को, ताकि उनकी सेहत बहुत अच्छे से बनी रहे, उनके बॉडी को फाइबर, न्यूट्रिएंट्स, कैल्शियम, विटामिन सब की कमी जो भी हो सब भरपूर मात्रा में मिले। यहाँ पे हम दूध को अच्छी तरीके से पहले बॉईल होने देते हैं, अच्छे से खदका लेते हैं एक दो मिनट के लिए। जब दूध हमारा अच्छी तरीके से इधर खदक जाए, जैसे आप देख सकते हैं बॉईल हो जाए, उबाल आ जाए, आप देख रहे हैं, तो उसके बाद इसका हम जो पाउडर हमने बना के तैयार किया है वो इसमें हम डाल देंगे। दो तीन स्पून अभी हम पाउडर डाल रहे हैं। और आप इस पाउडर को अपने पसंद के हिसाब से कितना थिक पतला या फिर जैसा गाढ़ा पतला रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें डाल दीजिए। और इसको पाउडर डालने के बाद भी इसे दो मिनट के लिए अच्छे से खदका लीजिए। तो अब आपका कितना काम आसान हो गया। पाउडर तो हमने बना ही लिया है, बस डेली दो स्पून तीन स्पून अपना एक कर, एक ग्लास में से आप पाउडर को डालना है और दो तीन मिनट के लिए बस खदकाना है। और आपका ये जो डेली विंटर स्पेशल सुबह मॉर्निंग रेसिपी जो रिच है इतने फाइबर्स वगैरह के साथ, वो आपकी तैयार हो जाएगी। इसमें हम थोड़ा सा और फ्लेवर देने के लिए बस दूध में हल्का सा इलायची पाउडर भी डाल देंगे, ये आपके ऑप्शनल रहता है।
और गैस को अब हम बंद कर देंगे। यहाँ पे मैं इसमें डालूंगी जैगरी यानी कि गुड़। आप चाहें तो इसमें शक्कर, बूरा या फिर और भी कोई मीठी करने वाली जो चीज़ें होती हैं वो डाल सकते हैं। यहाँ मैं गुड़ डाली क्योंकि गुड़ विंटर में स्पेशली खाया जाता है और सर्दियों में बहुत फ़ायदा करता है, इसलिए मैंने यहाँ पे गुड़ का यूज़ किया है। आप शक्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको बाकी बचे मिश्रण को मैं एक कोई भी डिब्बे में भर के रख दूंगी। इसको मैं डेली अब अपने घर में बनाऊंगी और सबको पिलाऊंगी इसे मिक्स करने के बाद। और आज के लिए हमारा ये वाला दूध तैयार है, तो मैं आज इसे सर्व करूंगी और अपने घर में पिलाऊंगी। ये बच्चे हों या बड़े, बूढ़े हों या जवान, लेडीज़ हो या जेंट्स, सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो सभी को आप इसको पिला सकते हैं, बिल्कुल नुकसान नहीं करता है। गुड़ भी बिल्कुल नुकसान नहीं करता है। और जैसे आप जानते हैं कि कई लोग डाइटिंग पे हैं तो उनके लिए भी ये बहुत अच्छा है कि उन्हें ताकत मिलती रहेगी। शक्कर हमने डाली नहीं है तो गुड़ से ही उनके वेट का भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये हमारा विंटर स्पेशल रेसिपी है, तो एक बार आप इसे ट्राई कीजिएगा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और जिसके साथ हो सके उसे इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा ताकि वो सब भी अपनी सेहत बना सके और इसका एंजॉय कर सके। वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी। मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। Bye bye.